अगर हिंदुस्तान में मैंच पिक्सिंग का चुनाओं बीजेपी जीते इस पूरे देश में आग लगने जा रही है तो पच्छी सा लाग आए थी थे यह सारा काम उसी दिन इमठ जबता केस जैसे पुन्नों ने कहा था भारत की संसद पर और तरह das संसे का लिक Uhh evapi आप जेखली स्रेलिंगा हो वह यह कोई और देश हो अगर ताना उधी है तो लोग ऊगर Миłem सावे çevrez कर देख रहे हैं कि नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का आप देख रहे हैं खबरी शो दोस्तों किसान नेता राकेश टिकैट से जब बंगला देश की इस्तिति पे सवाल पूछा गया तो राकेश टिकैट का कहना था कि ये काम तो हम दिल्ली में 26 जनवरी को ही निप्टा देते जिस दिन 25 लाग किसान दिल्ली में घुस गयते और ये नेता ढूंडे से भी नहीं मिलते तो इसी को लेके चल रही डिबेट में राष्ट्रेवादी नियूज एंकर असोक सुरिवास्तव ने राकेश टिकैट के साथ साथ कॉंगरेस का भी गेम खुलके रख दिया है दोस्तों वीडियो बहुत मेदार होने वाली है आप से नोधान्त तक जरूर द पी है आपको याद होगा एक भारत का कैरोसिन मैन अब जड़ा कैरोसिन मैन को भी सुनगे सुनिए जड़ा अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओं बीजेपी जीते और उसके बाद सविधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है चुनाओं बेदियर आहुल का बयान था और दूसरा बयान अंग्रेजी में था जो उन्होंने ब्रिटेन में दिया था कि भारत में केरोसिन चिल्की हुई है सिर्फ एक चिंगारी दिखाने की जरूरत है बंगला देश में चाहिए पन्दरा साल से जो आदमी सत्ता पर काविज यह फिक्सके नेता आजब जयलू में बंद है तो यहीं तो होता है अब यह भागने आए जारे बंद है यह यह आल यहां होगा यह डुड़ने नहीं देगे जंता बहुत गुश्य में यह तो उस दि अफिर तो पच्चीसा लाक आए थी ठेंद यह शारा काम कुंसी दिन निम्ट जपता केस यह निम्टका चूक रहेगी शुक उन्होंने कहा कि तैयारी तो 26 तारिक को भी थी 26 जनवरी को थी 26 جनवरी को लाल के लिए भेज दिया बैका दिया मतलब इनों ने किस ने पुलिस ने और जब जो लोग जिन लोगों ने इदर संसद में जाना और संसद पर जाकर भारत में सरकार गिरा देनी हैं, भारत में सत्ता पर कबजा करना हैं, क्या ये पूरा प्लानिंग से हुआ था, आप लोग को इसकी जानकारी है, जो राकेश टिकेट में जो खुला सा किया। पती, क्योंकि सरकारे आती जाती रहती हैं, और आप लोग, आपको अमने उस दवक्त भी देखा है, जब ये सरकार नहीं थी, और ये सरकार दो में थी, और ये रोड पर चल लए थे, तमाम धरने परदसन कर रहे थे, और ये वही लोग हैं, जिन्नोंने 50 साल सक तिरंगे को न आज हम आंदोलन के रास्ते पर हैं, और हम भारत के लोकतंत्र को मानते हैं, और अहिंसावादी तरीके से अपनी बातों को रखते हैं, और आप दंगई और प्रोसीन में और ये कहना उचित नहीं हैं, क्योंकि हमारे जितने आंदोलन होते हैं, वो सब सांति पूर्वक होते हैं, और उनको गांदिवादी तरीके से हम करते हैं, वो लोग हैं, जो लोकतंत्र को दबाना चाते हैं, जो हमारे लिए कीले उखते हैं, और हमको रोकना चाते हैं, क्या आप नहीं चाते कि कोई आवाज हो तो उसको उठा जाए, लोकतंत्र का यही मतलब होता है, और उन्ह आपको यह शिकायट रहती है कि मेरी सब्सक्राइब कर देता है तिसरी बार मैं आपसे सवाल पूच रहा हूं ठीक है ना मैंने अभी तानाशाही वाली बात पर आए नहीं मैंने तीसरी बार आपका ज़ाब नीए गया तो मुझे दूसरे मेहमानों के पास जाना पड़ेगा उसके बाद अगर आप बोलते रहेंगे तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता और मैं चाहूंगा पिर दूसरे महमान भी आपकी तरह पूरे आदर के साथ मैंने बुलाएं उनको भी बोलने का मौका मिलना चाहिए इसलिए आपके साथ और मेरी गुफ्तगु अकेली नहीं है इसलिए मैं तीसरी बार आपको मौका दे रहा हूं सावाल पूछने का मैंने सीधा सीधा पूछा कि राकेश टिकैत ने ये खुलासा किया है कि 25 जनवरी कोई पूरी तयारी थी वो तो हमको भेज दिया लाल की ले की तरफ नहीं तो 26 तारीक कोई हमारी तयारी थी पारलेमे कि सावित मलिक जो किसान अंदोलन नैंद में उनको ये पता नहीं था कि राकेश टिकैत का क्या शड России इंद्र कर रहे थे किरेए कभिस भार निक कोμεित वह पता था इसन आप इसके दो तो मतलब हैं या तो राकेश टिकैट जैसे बड़बोला नेता है तो बड़बोलेपन में उसने बयान दिया है मैं कभी इस तरह की भाशा का इस्तमाल नहीं करता राकेश टिकैट के लिए कभी नहीं करता, वो बहुत महान नेता, वो टिकेट, बाबा टिकेट के बेटे हैं, महान नेता है, मैं साधर नमन करता हूँ बाबा टिकेट को, लेकिन मैं कभी राकेश टिकेट के लिए ऐसी भाशा है, लेकिन कल का जो मैंने बयान सुना, मैं मजबूर हूँ आज राकेश ट किया जो बड़वोला नेता है उसने बड़बोले पण में कह दिती है उसकी योजना थी कि संसद बाहुन पर जाकर हमला करने की क्योंकि पहले भी उसने कहा था कि ट्रैक्टर जो है हमारे संसद में जाएंगे, संसद में चड़ाई कर देंगे पहले भी ये राकेश टिकेट ने कहा था तो योजना दरसल राकेश टिकेट की थी जिसके बारे में साबित मलीक और बाकी जैसे किसान नेताओं को पता ही नहीं था राकेश टिकेट कोना उसके बारे में जान लीजिए जिन लोगों का समर्थन करने वाले वो भी जान ले ये राकेश टिकेट वो है जिसने राम मंदिर का विरोध किया था लेकिन ये राकेश टिकेट वो है जो औरंग जेब की मजार पर माथा टेकने गया था आप समझ ये किस तरह का व्यक्ति है राम मंदिर का विरोध किया, सनातन धर्म को गालियां दी अब सानातन का अपमान किया कि ये मंदिरों में लोग ऐसे जाते ही होता है लेकिन उसके बाद औरंग्जेब की मजार पे माथाटेक नहीं गया था तो राकेश टिकैत है जो तब नजर नहीं आया और सावित मलिक जी भी नजर नहीं आया मुझे वादा भी किया था मुझे मालूम निसावित मलिक जी आपने वादा किया था मेरे कारिकर में अगर आपके पास तस्वीर हो तो मुझे दिखाइए मैं फ्लैश भी करूँगा 1200 किसान करनाटक में आत्मत्या करी थी एक किसान नेता वा नहीं गया परहे तो तस्वीर हो तो दिखाइएगा 2200 किसान के परिवारों का दर्द आप जानने के लिए गये तो तस्वीरों तो मुझे बेजे मैं आपी चलाता हूँ 2014 में जब चुना हुआ था सुचिए का ये भी देखे 2014 में जब चुना हुआ था और चुनाव के समय जब इनकी जमाने जब तुई थी, दो बर चुनाव लड़ा, दोनो बर जमाने जब तुई, तब इसने जो अपने संपत्ती का ब्योरा दिया था, साड़े चार करोड रुपे दिया था, और अब ये मीडिया रिपोर्ट कहती है कि इस वक्त 80 करोड रुप कि संपत्ती का भी उजागर करें, कि 2014 से पहले क्या थी और आज क्या है, और मानिया परधान मंत्री जी की, पहले क्या थी और आज क्या है, परधान मंत्री जी की संपत्ती आपको पता है कितनी है, परधान मंत्री की संपत्ती जो है, टिकेट से कम है, इस देश का परधान मं अगर राकिश चिकेpt जैसे किसान देश में हैं आगर राकिश चिकेत जी इंदेशodus में निया., presence में मिस Roberto जां पार कर वार देश में इस साल के अंदर बताईए आज देश को फार्मूला बताईए चार करोर से 80 करोर देश के किसानों को बताईए फार्मूला चार करोर से 80 करोर दस साल में कैसे कमाई होती है बताईए कैसे एक किसान कैसे एक किसान लगसरी गारियों का शोरूप होते हैं कैसे किसान बेंकेट होते हैं यह फॉर्मूला बताईए सावित गली के फॉर्मूला बताईए देश को आप बताईए देश के किसानों को फॉर्मूला बताईए चार करोर से 80 करोर कमाने का देश के किसानों से गंदारी मत कीजिए सावित मलिक देश के किसानों से गंदारी मत कीजिए देश के किसानों को बताईए कैसे आप जैसे किसान चार करोड सास्य करोड खमाते हैं पूरे देश के किसानों को बताईए देश के किसानों से गंदारी बंज गीती है और एक तस्वीर दिखाईए आप बारा सो किसानों का दर्द जानने का थे साविज मलिक चैलेंज कर रहा हूं एक तस्वीर दिखाईए आप मेंसे एक भी नेता बारा सो किसानों का दर्द जानने के पहुंचा था एक तस्वीड दिखाईए आप सब लोग double standard हैं सिर्फ भारत में दंगया करना चाहते हैं बारत में दंगया करवाना चाहते हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि आप बैचतर सक्ता की मलाई खाना चाहते हैं तुम्हें शरम है कुछ? कुछ शरम हाया है दोस्तो अगर आपने वीडियो अंतταक देखी है तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंदाई होगी दोस्तो वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमंट्स करके जरूर बताएं वीडियो को अंतर तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं वोजल लगली वीडियो में तब तक के लिए चेहिंद पुंदे मातरम